Hi friends, good morning, welcome to online preparation with ARTI में आपका बहुत बहुत स्वागत है। एंड फ्रेंड्स, एक जो उपापोह चल रही है और इस वक्त जो एक सिचुएशन, एक स्थिति जो है NIOS D.EL.ED वालों की, वो हम समझ सकते हैं आपकी मानसिक स्थिति क्या है। आप बहुत परेशान हैं और परेशानी का सबब एक कारण ये भी है कि जब से NCTE ने कह दिया है, अमान्य घोषित कर दिया है DLED को, ऐसी भी न्यूज़ें आई हैं, तब से आप लोग परेशान हैं, कॉल आ रहे हैं, मैसेज आ रहे हैं और हम बार-बार वीडियो बना के आपको इसके बारे में अवगत कराते रहते हैं। चलिए आज की वीडियो में हम आपको बताते हैं कि बहुत बड़ा एक खुलासा हुआ है कि NCTE ने आखिर DLED को अमान्य क्यों किया। जब तक ये कोर्स चल रहा था तो तब तक तो NCTE ने कुछ भी नहीं कहा, रिजल्ट भी आ गया, लेकिन इस कंडीशन में इस वक्त NCTE ने DLED को अमान्य क्यों कर दिया, क्या रीज़न था? बहुत बड़ा फैक्ट है इसके पीछे और शुरू में भी हम इस बारे में आपको बता चुके हैं। चलिए आइए हम आपको बताते हैं, लेकिन उसके पहले यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक करिए एंड शेयर ज़रूर करिएगा। तो चलिए फिर देखते हैं वो खबर, बहुत बड़ा खुलासा कि क्यों NCTE ने अमान्य किया DLED को, क्या रीज़न था। तो फ्रेंड्स ये है एक रीज़न, देख रहे हैं 8 सितंबर की ये न्यूज़ है कि DLED की डिग्री के लिए स्कूलों में आई शिक्षकों की बाढ़। अब आप कहेंगे इससे क्या संबंध है और ये एक कौन सी ऐसी वजह हो सकती है कि जो NCTE ने DLED को अमान्य घोषित किया है, असंवैधानिक बताया है। तो चलिए आइए इस खबर को हम देखते हैं। इसके बारे में हम पहले भी आपको बता चुके हैं। देखिए पहले भी कह चुके हैं कि जब से गवर्नमेंट ने, NIOS ने ये कोर्स चलाया था DLED का, उसके बाद से स्कूलों में बिल्कुल भीड़ सी हो गई थी। यानी कि ऐसे लोग जो स्कूलों में पढ़ाते नहीं थे वो भी टीचर बन चुके थे। बेवजह में उन्होंने स्कूल में अपना रजिस्ट्रेशन करवाया, नाम लिखवाया। बहुत से ऐसे लोग थे जिनके स्कूल से उनका रिलेशन था या प्रिंसिपल से उनकी पहचान थी, स्कूल से कांटेक्ट था, उन्होंने अपने नाम उसमें रजिस्टर में दाखिल करवा लिए, सिर्फ इसलिए क्योंकि उनको DLED करना था, क्योंकि वो अनट्रेंड थे, उनको ट्रेंड होना था। यही मेन एक रीज़न है। चलिए आइए पूरी न्यूज़ पढ़ते हैं, आपके समझ में आ जाएगा। तो यहाँ पे देख लेते हैं कि प्राइमरी स्कूल के अनट्रेंड टीचर्स को ट्रेंड करने के लिए भारत सरकार द्वारा शुरू की गई ट्रेनिंग में गड़बड़ी का मामला सामने आया है। और इसका जिक्र ये भी नहीं हो रहा है, इसका जिक्र पहले भी हो चुका है जब आपका फर्स्ट सेमेस्टर का पेपर हुआ था और उसके बाद सेकंड सेमेस्टर के भी जब पेपर हुए थे, और हमने भी आपको कई बार बताया है कि इस तरह के बहुत सारे केस जो है सामने आ रहे हैं और आ चुके थे। शिक्षा विभाग के कर्मचारी की मिली भगत से फर्जी शिक्षकों को ट्रेंड शिक्षक का दर्जा दिलाने का खेल चल रहा है और पूरा मामला तब प्रकाश में आया जब पिछले सप्ताह बीईईओ चंदेश्वर प्रसाद ने इस मामले की जांच की।
ये रमकंडा गढ़वा की स्थिति है, हम आपको न्यूज़ बता रहे हैं, लेकिन ये सिर्फ न्यूज़ वहाँ बस की नहीं है, बल्कि ये न्यूज़ हर एक स्टेट की, हर एक ज़िले की है। हर एक जगह यही हो रहा है कि जो स्कूलें हैं और स्कूलों के ख़ास तौर पे जो वहाँ के स्टाफ हैं, कर्मचारी हैं, उनके रिलेटिव्स हैं या नहीं भी हैं, तो पैसे लेके ये काम किए जा रहे थे। जो वहाँ के टीचर्स नहीं हैं उनका नाम रजिस्टर में बाकायदे लिखा जाता था और उनको टीचर के रूप में दिखाया जाता था और इसके बाद उनको ट्रेंड करने के लिए जो NIOS से DLED कराया जाता था। गढ़वा जिला के सुदूरवर्ती क्षेत्र रमकंडा में प्रखंड शिक्षा प्रसार पदाधिकारी ने कुछ विद्यालयों के निरीक्षण में पाया कि कई ऐसे शिक्षक the National Institute of Open Schooling यानी NIOS के माध्यम से DLED का प्रशिक्षण ले रहे हैं, जिनका स्कूल में कोई रिकॉर्ड ही नहीं है। और इसके बाद प्रखंड शिक्षा पदाधिकारी ने ऐसे कुछ स्कूलों को चिन्हित कर उनके खिलाफ की तैयारी शुरू कर दी है। अभी इतना ही नहीं है, चलिए आइए आगे भी हम आपको बताते हैं। बताया जाता है कि ऐसे ही NIOS के जरिए DLED की शुरुआत हुई। बड़ी संख्या में ऐसे लोग शिक्षक के रूप में स्कूलों में शामिल किए गए जिनका शिक्षण कार्य से पहले दूर दूर का कोई नाता ही नहीं था, या ये कहें कि जिस स्कूल के नाम पर उन्होंने DLED में नामांकन कराया उस स्कूल से उनका कोई वास्ता नहीं रहा, यानी कि टीचिंग से ही उनका कोई वास्ता नहीं था, वो टीचर थे ही नहीं, वो स्कूलों में पढ़ाते ही नहीं थे, लेकिन सिर्फ ट्रेंड होने के लिए उन्होंने स्कूलों में अपना नामांकन कराया। और सबसे बड़ी गलती यहाँ पे उस स्कूल के टीचर की और प्रिंसिपल की है जो उन्होंने ये काम किया और इस काम में उनका साथ दिया। आगे और न्यूज़ देखते हैं। बताया जाता है कि प्रखंड के एक शिक्षाकर्मी ने अपने कई रिश्तेदारों को DLED की डिग्री दिलाने के लिए स्कूलों पर दबाव बनाया कि उन्हें अपने यहाँ शिक्षक बताएं। शिक्षाकर्मी के इस दबाव का स्कूलों के प्रबंधन ने भी खूब फायदा उठाया और DLED में नामांकन के इच्छुक टीचर ने उनसे मोटी रकम वसूल की। और ज्ञात हो कि वर्ष 2017 में सरकार ने सरकारी व निजी विद्यालयों के अप्रशिक्षित शिक्षकों का अप्रशिक्षित शिक्षकों का NIOS द्वारा संचालित DLED प्रशिक्षण कराने की पहल की थी कि जो लोग स्कूल में पढ़ा रहे हों, चाहे वो गवर्नमेंट में हो या प्राइवेट स्कूल में हो, यदि वो अनट्रेंड है, अप्रशिक्षित है, तो उनको प्रशिक्षित किया जाएगा, ट्रेंड किया जाएगा और इसीलिए लोगों ने इसका फ़ायदा उठाया। जैसे ही इस पर अमल हुआ तो बड़े पैमाने पर कुछ विद्यालयों में दर्जन भर शिक्षकों के नाम जुड़ जोड़ दिए गए और ये ऐसे शिक्षक हैं जो कभी स्कूल में बच्चों को पढ़ाने नहीं जाते, घर बैठे DLED का प्रशिक्षण ले रहे थे।
बहुत बड़ा फैक्ट है, ये सभी चीज़ें सामने आ रही हैं। NCTE का मेन एक यही एक, एक ये भी रीज़न है उसको अमान्य करने का, असंवैधानिक करने का। आगे हम इसमें थोड़ा सा विस्तार से चर्चा करेंगे, हम इसमें थोड़ा डिस्कस भी करेंगे आपके साथ में। थोड़ी पहले इस न्यूज़ को देख लेते हैं। DLED का लाभ लेने वाले ये फर्जी शिक्षक जिला मुख्यालय गढ़वा, भंडारिया प्रखंड और अन्य प्रखंडों के रहने वाले हैं और बताया जा रहा है कि पैसा लेकर शिक्षकों का नाम विद्यालयों में जोड़े जाने में प्रखंड के एक शिक्षा कर-, कर्मी की अहम भूमिका है। आगे और न्यूज़ देखते हैं कि शिक्षाकर्मी की कमाई की लालच में विद्यालयों का शिक्षक छात्र अनुपात जो है वो गड़बड़ा गया। ऊपर टोला स्थित एक निजी स्कूल में करीब 200 बच्चे पढ़ते हैं और इस स्कूल में सिर्फ 11 शिक्षक हो गए। और ऐसी स्थिति में कई स्कूलों में भी है, कथित तौर पर कई स्कूलों ने इस अनुपात को पाटने के लिए कुछ फर्जी छात्रों का भी नामांकन कर लिया। तो मेन एक ये रीज़न भी है NCTE को कदम उठाने के लिए। लेकिन एक चीज़ और देखते हैं जो वेरी इंपॉर्टेंट है कि दस्तावेज तैयार करने में जुटा विद्यालय प्रबंधन, यानी बीईओ की जांच में फर्जी शिक्षकों से संबंधित मामला सामने आने के बाद विद्यालय प्रबंधन फर्जी शिक्षकों का रिकॉर्ड तैयार करने में जुट गया है और इसमें उनकी नियुक्ति का आधार, वर्ष, मानदेय, भुगतान सहित अन्य बिंदुओं पर रिकॉर्ड तैयार किया जा रहा है। यानी जो टीचर यदि पहले से पढ़ा रहे हैं तो सीधी सी बात है उनकी नियुक्ति का समय वहाँ पे होगा, कब से वो पढ़ा रहे हैं, सब कुछ रजिस्टर में होगा, कब से उनको सैलरी मिल रही है, सभी चीज़ें होंगी। तो पूरा जो रिकॉर्ड है वो तैयार किया जा रहा है। और जांच का असर यह हुआ कि कुछ टीचर स्कूल भी आने लगे हैं। और इधर बीओसी प्रसाद ने कहा है कि निजी विद्यालयों में नियुक्त जो फर्जी शिक्षक है उनकी सघन जांच की जाएगी और जांच के बाद फर्जी शिक्षकों को चिन्हित कर उन्हें तो हटाया ही जाएगा और वैसे निजी विद्यालयों पर भी कार्रवाई की जाएगी जिन्होंने फर्जीवाड़ा किया है। तो ये थी न्यूज़ जो NCTE ने एक मेन फैक्ट था जो अमान्य करने का। लेकिन यहाँ पे एक दूसरा फैक्ट ये भी है कि कहते हैं कि एक मछली पूरे तालाब को गंदा करती है, तो यहाँ पे कुछ ऐसे टीचर हैं जिन्होंने फर्जी तरीके से जो है रजिस्ट्रेशन करवाया, नामांकन करवाया, स्कूल में दाखिला लिया, वो ट्रेंड हो गए, अनट्रेंड, मतलब वो पढ़ा ही नहीं रहे थे तो अनट्रेंड ही कहाँ थे, वो ट्रेंड हो गए। लेकिन यहाँ पे 12 लाख में ऐसे टीचर्स होंगे, बहुत से ऐसे टीचर हैं जो रियल में स्कूलों में पढ़ा रहे हैं, प्राइवेट स्कूलों में, गवर्नमेंट स्कूलों में पढ़ा रहे हैं, तो यहाँ पे उनकी क्या गलती है? वो तो बिल्कुल फेयर काम कर रहे हैं। जो रूल था, NIOS ने जो रूल रखा, गवर्नमेंट ने जो रूल रखा, उसी के अकॉर्डिंग वो चल रहे थे। तो यहाँ पे पूरे DLED को अमान असंवैधानिक बता करके उन लोगों को भी सज़ा दी जा रही है जिन्होंने फेयर काम किया। मुझे लगता है कि NCTE को एक बार फिर विचार करना चाहिए और सोचना चाहिए, जांच समिति एक बिठानी चाहिए यहाँ पे सभी जगह, सभी स्टेट में, और साथ में जांच करनी चाहिए कि जो ऐसे टीचर हैं उनकी डिग्री ही जो है वो बिल्कुल अवैध घोषित कर दी जाए, रद्द कर दी जाए और आगे इतने साल तक वो कोई भी कोर्स नहीं कर सकते, कुछ ऐसा पनिशमेंट बना दिया जाए।
लेकिन जो फेयर वर्क कर रहे हैं टीचर, जो रियल में टीचर है, जो पढ़ा रहे हैं, जिन्होंने सही तरीके से D.EL.ED किया है, उनको क्यों पनिशमेंट दिया जा रहा है। NCTE का ये कदम अमान्य है, बिल्कुल भी असंवैधानिक है ये। मैं भी इस बात से सहमत हूँ कि, कि कुछ लोगों की वजह से सभी लोगों को जो है सज़ा नहीं दी जानी चाहिए। आप अपनी राय ज़रूर हमें बताएं, कमेंट्स बॉक्स में अपनी राय रखें, कमेंट्स करें और बताएं कि NCTE का ये फैसला सही तो नहीं है, ये हमें भी पता है, आपको भी पता है, लेकिन एक फैक्ट, एक रीज़न ये भी है, तो इस रीज़न में आपके क्या विचार है कमेंट्स करके बताएं। वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है सब्सक्राइब कर लीजिए। परेशान मत होइए, सब आपके साथ में है। NIOS जिसने आपको D.EL.ED कराया है वो आपके साथ में है और साथ में वो ये भी कह रहा है कि आप चाहे तो कोर्ट जा सकते हैं, तो बिल्कुल आपके पास ऑप्शन है। चलिए फिर नेक्स्ट वीडियो के साथ हम आपसे फिर मिलते हैं, तब तक के लिए टेक केयर, बाय।